क्या आप जानते हैं blogger के अंदर भी आप ऑटो ब्लॉगिंग कर सकते हैं, E-commerce website बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। कस्टम डोमेन लेना है तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं I F triple T की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा है, बिल्कुल नए तरीके से बताऊंगा जिससे आप इजीली blogger के अंदर ऑटो ब्लॉगिंग कर सकते हैं। और उसके अंदर आप अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसे काफी सारे वैसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको ऑटोमेटिकली ऐड करेंगे। वो सब कैसे करेंगे वो मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, पर उससे पहले मैं हमेशा की तरह एक बात बोलूंगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। मैं हूं vedant, तो welcome है आपका techno vedant चैनल में। शुरू में अगर आप अपने blogger के अंदर कस्टम डोमेन नहीं लेना चाहते तो भी आप blogspot.com के अंदर अपनी Website Create कर सकते हैं। अब वो कौन सा टेम्पलेट है, उसको कैसे कस्टमाइज करना है और कौन से प्लेटफॉर्म में जाके आपको रजिस्टर करना है, अब मैं आपको वो बताता हूँ। सबसे पहले आपको गूगल में जाके blogger लिखना है। इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अगर आप ऑलरेडी blogger के अंदर अकाउंट बना चुके हैं, आपकी ऑलरेडी blogger के अंदर बहुत सारी Website है, तो इस एरो पे क्लिक करेंगे, पेज को नीचे करेंगे और न्यू ब्लॉग के ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपना टाइटल देना है। मैंने अमेजिंग डील्स दे दिया और उसके बाद नेक्स्ट करके आपको यहाँ पे अपना पूरा यूआरएल टाइप करना है। ये सब कंप्लीट करने के बाद आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। बेसिक सी इंफॉर्मेशन है, आप इसको जरूर जानते होंगे। अब मैं आपको एक ऐसा टेम्पलेट दूंगा जिसको एडिट करना भी बताऊंगा, बहुत सिंपल है और उसको आप कस्टमाइज जरूर करें, तभी आपकी E-commerce website थोड़ी अट्रैक्टिव बनेगी। आप देखेंगे यहाँ पे blogger का डैशबोर्ड ओपन हो गया और यहाँ से आपने थीम पे क्लिक करना है। एरो के बटन पे क्लिक करेंगे और रीस्टोर पे आपने क्लिक करना है। यहाँ से अपलोड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे e commerce dot X M L, इसको यहाँ से आपने अपलोड करना है। व्यू ब्लॉग करके चेक करते हैं कि ये टेम्पलेट किस तरह का दिखाई दे रहा है। आप देखेंगे यहाँ पे कुछ आपको ये इस तरह का शो करेगा। अब यहाँ से मैं आपको इसको एडिट करना बताऊंगा। आपको थीम्स में जाना है, लेआउट में क्लिक करना है और यहाँ पे हेडर आप देख रहे हैं जहाँ मैंने अमेजिंग डील्स लिखा था, जो यहाँ पे टाइटल आ रहा है, इसको आप बहुत ही इजीली एडिट करके जो भी आप यहाँ टाइप करना चाहते हैं उसको आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो आप अपनी कोई इमेज भी लगा सकते हैं अगर लगाना चाहते हैं तो। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आई फ्रेम कोड लिखा हुआ आ रहा है। यहाँ पे एच टी एम एल के ऊपर जैसे ही आप एडिट पे क्लिक करेंगे ये आई फ्रेम कोड लिखा हुआ है। ये मैं भी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा कि इसको आपने कैसे चेंज करना है। उसके बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स यहाँ पे सर्च का बटन है और इधर आपको पेजेस का बटन मिल रहा है। इधर आपको home, about us, contact us, privacy policy, terms and condition and disclaimer, ये सारे पेजेस आपने Create करने हैं। अगर आपको इसमें गूगल एडसेंस का अप्रूवल चाहिए और आप चाहते हैं गूगल के अंदर ये Website रैंक हो जाए तो definitely friends privacy policy, about us, contact us pages आपकी Website के अंदर होने बहुत जरूरी है, तभी आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। अगर आप नहीं जानते कि इन पेजेस को कैसे Create करते हैं, उसके लिए आपको techno vedant चैनल में जाना है, सर्च के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है प्राइवेसी पॉलिसी। उसके बाद आप एंटर प्रेस करेंगे।
यहाँ पे आप अपनी प्राइवेसी पॉलिसी की स्क्रिप्ट भी बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में, वो मैंने इस वीडियो में बताया। और बाकी अगर आपका कोई एंड्रॉयड ऐप है तो ये वाला वीडियो देखें, नहीं तो फ्रेंड्स आपकी Website के अंदर ये पेजेस कैसे Create होंगे आप ये वाला वीडियो और ये देख सकते हैं। टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में जब मैंने बताया था इस वीडियो में तब वो फ्री था, उसके बाद पैसे लगने लग गए थे, मतलब चार्ज होता था, इसलिए मुझे ये दूसरा वीडियो बनाना पड़ा। तो यहाँ से आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाएगा। अब इसके अंदर कैसे पेजेस Create करने हैं मैं आपको वो बता देता हूँ, और वो कहाँ शो करेंगे मैं आपको ये भी बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपने पेजेस के ऊपर क्लिक करना है, न्यू पेज में जाना है और वन बाय वन आपको यहाँ सारे पेजेस बनाने हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ कॉन्टैक्ट अस लिख देता हूँ और उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पे डालनी है और इसको आपने पब्लिश कर देना है। ठीक ऐसे ही आपने न्यू पेजेस में फिर से जाना है और यहाँ पे आपने अबाउट अस का पेज Create करना है। अपने बारे में आप डिटेल्स में लिखेंगे और उसको भी आपने पब्लिश कर देना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे इस तरह के बहुत सारे पेजेस है, पर एग्जाम्पल मैं आपको सिर्फ दो का दूंगा, नहीं तो टोटली टाइम वेस्ट हो जाएगा। आपने यहाँ पे पेजेस Create कर लिए। अब हम इसको ओपन करेंगे, मतलब इसको व्यू करेंगे और यहाँ से आपने थीम में जाना है। इस एरो के बटन में क्लिक करने के बाद एडिट एचटीएमएल पे आप क्लिक करेंगे। ब्लैंक एरिया में क्लिक करके कंट्रोल एफ प्रेस करना है और यहाँ पे लिखना है अबाउट अस लिख के आपने एंटर प्रेस करना है। और यहाँ पर आप देखेंगे about us, contact us, privacy policy, terms and condition और डिस्क्लेमर, सारे पेजेस यहाँ पे शो कर रहे हैं। पर एक चीज का आपने ध्यान रखना है फ्रेंड्स, जो पेजेस आपको यहाँ पे शो कर रहे हैं ठीक वैसे ही आपको फुटर में भी शो कर रहे हैं। तो इनको आपने दोनों टाइम एडिट करना है। दोनों टाइम कैसे, आपने अपने अबाउट अस का पेज Create कर लिया, आपके पास उसका यूआरएल आ गया, यहाँ से आप इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे जो अबाउट अस के आगे आप देखेंगे हैश लिखा हुआ है, इधर आपने इसे पेस्ट कर देना है। और यहाँ से इसको नीचे करेंगे, आपको फुटर में भी अबाउट अस का सेक्शन दिखेगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं अबाउट अस का सेक्शन है और इधर भी जहाँ पे हैश लिखा हुआ है वहां पे आप उस यूआरएल को पेस्ट करेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कॉन्टैक्ट अस के पेज में भी जाना है, उसके यूआरएल को कॉपी करना है और ठीक उसी तरीके से फ्रेंड्स आप इसको भी एडिट करेंगे। इसी तरीके से आपने सारे पेजेस Create करने हैं और उनके यूआरएल को एडिट एचटीएमएल में जाके आपने चेंज करना है, जैसे इस समय मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने दो का दिया है, आपको सारे चेंज करने हैं और उसके बाद सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वापस आपको अपनी Website में आके रिफ्रेश करना है। रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे मैंने पेजेस के ऊपर क्लिक करा और अबाउट अस पे जैसे ही मैं गया ये रीडायरेक्ट कर गया मेरे उस पेज पे जो अभी रिसेंटली मैंने Create करा है। ठीक ऐसे ही कॉन्टैक्ट अस का भी मैंने Create करा है। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपके पेजेस Create हो चुके हैं। अब आप इस बटन के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, डील्स, ऑफर्स, ये आपको ऑप्शन मिल रही है, मतलब आपको मेन्यू मिलेगा। इसको कैसे एडिट करेंगे मैं आपको वो भी बता देता हूँ। सिंपल सा तरीका है, आप अपने एडिट एचटीएमएल के अंदर ये कंट्रोल एफ प्रेस करना है और यहाँ से आपने अमेजॉन लिखना है और यहाँ पर आप देखेंगे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, डील्स और ऑफर्स, ये चारों ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। एक चीज का आपने ध्यान जरूर रखना है फ्रेंड्स, मैंने सिर्फ अमेज़न ऑफर, डील्स और फ्लिपकार्ट लिखा है। आप अपने अकॉर्डिंगली इसको एडिट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अमेज़न का अगर आपके पास एसोसिएट अकाउंट है तो ही उसके साथ आप E-commerce की Website बनाएं और ऑटो ब्लॉगिंग करें, नहीं तो आपका अमेज़न का अकाउंट बैन हो सकता है, इसमें रिस्क है। तो अगर आपको ये नहीं पता कि अमेज़न एसोसिएट्स का अकाउंट कैसे बनाते हैं, अमेज़न एफिलिएट का अकाउंट कैसे बनाते हैं, तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूँ। उसके लिए वापस आपको techno vedant चैनल में आना है, सर्च में क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है अमेज़न एफिलिएट और उसके बाद आपने एंटर प्रेस करना है। यहाँ से पेज को थोड़ा सा नीचे करेंगे और आप देखेंगे ये मैंने वीडियो बना था, इसको आप देख सकते हैं, जिससे आप अपने अमेज़न एसोसिएट्स के अकाउंट Create कर सकते हैं और उससे एफिलिएट मार्केटिंग भी कर सकते हैं। ये अकाउंट बनाएं, उसके बाद एफिलिएट मार्केटिंग करें। अगर उसके बिना करेंगे तो फ्रेंड्स पूरे पूरे चांसेस है आपके अमेज़न अकाउंट के अंदर इफेक्ट पड़ सकता है। फिर मुझे मत बोलना कि vedant भाई आपका वीडियो देखा और हमारा अमेज़न का अकाउंट बैन हो गया। यहाँ से आपको अपनी अमेज़न की Website ओपन करनी है। अब आप देखेंगे यहाँ पे लिखा है टुडे डील्स, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। सबसे ऊपर आपको अमेज़न एसोसिएट्स की ये स्ट्रिप मिलेगी, आपने टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इस पूरे कोड को कॉपी करेंगे। वापस आप अपने एडिट एचटीएमएल के सेक्शन में जाएंगे, यहाँ पे अमेज़न लिखा हुआ है और हैश के आगे आपने इसको पेस्ट कर देना है। ठीक इसी तरीके से अगर आप इसके अंदर से कोई कैटेगरी निकालना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारी आपको कैटेगरीज मिल रही है। अब फॉर एग्जांपल मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब पूरा इलेक्ट्रॉनिक्स स्टोर ओपन हो गया और यहाँ से गेट लिंक के ऊपर मैं क्लिक करूंगा और इसको मैं कॉपी करूंगा और वापस मैं एडिट एचटीएमएल में जाऊंगा और फ्लिपकार्ट की जगह मैं यहाँ पे लिख दूंगा इलेक्ट्रॉनिक्स। इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको एडिट करना है और जहाँ पे ये हैश है, हैश की जगह मैं अपना आईडी डाल दूंगा और उसके बाद सेव के ऊपर मैंने क्लिक करा। मैंने सिर्फ एग्जाम्पल दो का दिखाया है, आप अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और Website में जाके जैसे ही मैंने इसे रिफ्रेश करा, वापस मेन्यू पे क्लिक करा और यहाँ से अमेज़न पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे फ्रेंड्स टुडेज डील्स का सेक्शन खुल जाएगा। और ठीक वैसे ही फिर से मैं मेन्यू में जाके इलेक्ट्रॉनिक्स पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे जितने भी इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोडक्ट है सारे शो करेंगे। आपको कौन सी निश पसंद है, हेल्थ, स्पोर्ट्स या फिर ब्यूटी, जो भी आपको निश पसंद है उस कैटेगरी में जाके अमेज़न एसोसिएट्स की स्ट्रिप में जाके आप उसके कोड को कॉपी कर सकते हैं। इस तरीके से फ्रेंड्स आप अपने मेन्यू को बढ़ा भी सकते हैं और उसे कम भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल अभी मैंने वहां पे सिर्फ चार ऑप्शंस दिए, उसे आप फाइव सिक्स सेवन भी कर सकते हैं या सिर्फ वन या टू रहने दे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ से हमने ये ऊपर वाला सेक्शन पूरा एडिट कर दिया। फेव आइकन को कैसे चेंज करते हैं आप में से काफी लोगों को पता होगा, अगर नहीं पता तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। यहाँ से आपने सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे फेव आइकन की ऑप्शन है। जो भी आप अपना फेव आइकन लगाना चाहते हैं चूज फाइल में जाके उसे अपलोड कर सकते हैं। वापस चलते हैं अपने टेम्पलेट की तरफ। आप देखेंगे ये सेक्शन हमारा पूरा एडिट हो चुका है।
गूगल एड्स, लेटेस्ट अपडेट्स, ये सारी क्या है ये अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। अब साइड बार को अगर आप एडिट करना चाहते हैं तो बहुत इजीली कर सकते हैं, वो आप सब जानते हैं, बेसिक सी चीज है, फिर भी मैं आपको एक थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। आपने डैशबोर्ड में जाना है, blogger के डैशबोर्ड में लेआउट पे क्लिक करेंगे, साइड बार में विजिट्स जो आ रही है इसको आप कैसे भी अगर एडिट करना चाहते हैं बहुत इजीली कर सकते हैं। सिंपल है, आपने एडिट में जाना है। अगर यहाँ पे गूगल एडसेंस का कोड मिलेगा तो डेफिनेटली आप यहाँ पे ऐड लगाएंगे, नहीं तो अगर किसी भी विजिट को आपने रिमूव करना है तो रिमूव के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे नीचे एक छोटा सा बटन शो कर रहा है सेव का, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ पे जाके जैसे ही रिफ्रेश करेंगे अपनी Website में जाके, आप देखेंगे ऊपर जो एडवर्टाइजमेंट का सेक्शन आ रहा था वो यहाँ से रिमूव हो गया। अभी तक आप अपने blogger के e-commerce टेम्पलेट को एडिट कर चुके हैं। इसके अंदर अब आप प्रोडक्ट्स कैसे ऐड करेंगे, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट ही नहीं, बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जिसके प्रोडक्ट्स इसके अंदर ऑटोमेटिकली ऐड होते रहेंगे। अब वो कौन सी Website है, उसको कैसे यूज करना है और क्या-क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, अब मैं आपको वो बताता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस Website में रजिस्टर करते ही फिफ्टी रुपीज मिल जाए, जो लिंक मैं आपको नीचे दूंगा, जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको फिफ्टी रुपीज मिल जाएंगे। अगर आप गूगल के थ्रू भी करना चाहते हैं तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, मैं आपको वो तरीका भी बता देता हूँ। आपने गूगल में जाना है, Inrdeals लिखना है और आप ये जो फर्स्ट लिंक देख रहे हैं, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे डायरेक्ट ये आपकी Website ओपन हो जाएगी, जहां से आपको कोड्स मिलेंगे। फ्रेंड्स उस Website में भी आप देखेंगे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है और यहाँ से मैं पेज को नीचे करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखेंगे इधर भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल है। सबसे कॉर्नर पे लिखा हुआ है साइन अप, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगी, आप पब्लिशर हो तो आपने पब्लिशर के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको नाम डालना, जैसे मैं डाल चुका हूँ, आपको अपनी Website का यूआरएल डालना है। मतलब जो मैंने ये Website Create करी थी उसकी यूआरएल को कॉपी करके डाला और Website का नाम डालना है। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है और यहाँ पे वो वाला मोबाइल नंबर डालना है जो आपका एक्टिव है, क्योंकि इसके अंदर अभी ओटीपी आएगा। और नीचे दोनों सेक्शन में आपको अपना पासवर्ड डालना है। एक चीज का आपको जरूर ध्यान रखना है, जब भी पासवर्ड डालना होता है फ्रेंड्स, आप सेम ईमेल आईडी वाला पासवर्ड बिल्कुल नहीं डालेंगे, आप कोई और यूनिक पासवर्ड डाल सकते हैं। ये पूरा फॉर्म फिल करने के बाद आपने सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। आपके पास एक ही सिक्योरिटी अलर्ट आएगा, उसके अंदर ये मोबाइल नंबर फिर से ऐड करने के लिए बोलेगा। वैसे तो बाय डिफॉल्ट ये ऐड होगा, पर अगर नहीं होगा तो सेम वही मोबाइल नंबर ऐड करने के बाद आपने सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपके मोबाइल के अंदर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे ऐड करेंगे और यहाँ से आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल को ये वेरीफाई कर रहा है। आप यहाँ देखेंगे congratulation you just made your account more secure, इसके ऊपर आपने ओके करना है। अभी आप देखेंगे यहाँ पे अर्निंग मेरी बिल्कुल जीरो आ रही है। जैसे ही आपकी इसकी अर्निंग फाइव हंड्रेड रुपीज होगी, आपने पेमेंट में जाना है, बैंक डिटेल्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे।
आप अपने यहाँ पे बैंक डिटेल्स भर सकते हैं अगर आप पेमेंट बैंक में चाहते हैं तो, नहीं तो इसमें आपको और भी ऑप्शन मिलेगी। विड्रॉ मनी के ऊपर आपने क्लिक करना है और जैसे यहाँ पे आपका 500 रुपीज हो जाते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने 500 रुपीज अमाउंट फिल करना है और प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप यूपीआई पेमेंट के थ्रू भी विड्रॉल कर सकते हैं, बैंक ट्रांसफर या फिर गिफ्ट वाउचर के थ्रू भी आप विड्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे टूल्स की ऑप्शन है, नीचे आपको मिल रहा है अमेजॉन एफिलिएट की, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। आपके पास अमेजॉन एसोसिएट्स है तो उसका आईडी भी जरूर होगा, अगर नहीं है तो कैसे Create करते हैं अमेजॉन एसोसिएट्स वो मैं बता चुका हूँ। आपको अपना अमेजॉन आईडी कॉपी करना है या फिर डायरेक्ट यहाँ पे टाइप करना है। अगर नहीं पता तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। गूगल में जाना है, अमेजॉन एसोसिएट्स लिखना है, उसके बाद आपने इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। टॉप राइट कॉर्नर पे आपको आपका आईडी मिल जाएगा, यहाँ से आपने इसे कॉपी करना है और वापस यहाँ पे आने के बाद आप इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपने ऐड अमेजॉन आईडी के ऊपर क्लिक करना है। आप देखेंगे आपका एफिलिएट आईडी ऐड हो चुका है। वापस आपको टूल्स में जाना है और यहाँ पे लिखा है डील्स इंजन, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक आई फ्रेम कोड मिलेगा, इसको यहाँ से आप कॉपी करेंगे और आपको अगर स्टार्टिंग में याद हो तो मैंने आपके टेम्पलेट में आई फ्रेम कोड की एक ऑप्शन मिस करवाई थी जो बिल्कुल टॉप में थी। अब हम इसको यूज करेंगे। आपको blogger के लेआउट में जाना है। लेआउट में जाने के बाद यहाँ पे एडिट के ऊपर आप क्लिक करेंगे और जो कोड आपने कॉपी करा था उसको आपने यहाँ पे पेस्ट करना है और उसके बाद सेव के ऊपर आप क्लिक करेंगे। नीचे सेव का बटन है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। और वापस हम अपनी Website में चल के देखते हैं रिफ्रेश करके कि इसके अंदर किस तरह के चेंजेस आए। रिफ्रेश करने के बाद देखेंगे यहाँ पे मेरे जितने भी प्रोडक्ट्स थे वो यहाँ पे शो कर रहे हैं, पर आप देखेंगे अमेजिंग डील्स जो है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा है, तो मैं इसको एडिट करूंगा। यहाँ से मैं अमेजिंग को डिलीट करने के बाद सेव के ऊपर क्लिक करूंगा। उसके बाद वापस इसको रिफ्रेश करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर मेरा सेक्शन आ गया और जैसे ही कोई व्यू ऑफर के ऊपर क्लिक करेगा तो ये रीडायरेक्ट करेगा यहाँ पे, और इधर से जब कोई भी परचेज करेगा तो उसकी इनकम आपकी INR डील्स के अंदर शो करेगी। यहाँ से मैं आपको अमेजॉन के प्रोडक्ट्स भी क्लिक करके दिखा देता हूँ। जैसे ही किसी ने व्यू पे क्लिक करा तो डायरेक्ट ये अमेजॉन के अकाउंट में आ गया। सिर्फ अमेजॉन के जो प्रोडक्ट्स होंगे उसकी जो इनकम होगी आपके अमेजॉन की Website में शो करेगी, अर्निंग वहां पे शो करेगी, और बाकी जितने भी ब्रांड्स हैं जिनको आपने ऐड नहीं करा उसकी सारी अर्निंग आपको INR डील्स के अंदर शो करेगी। जैसे ही वहां पे 500 रुपीज हो जाएंगे आप वहां से बहुत ही इजीली पे आउट ले सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे जैसे ही मैंने अपनी Website को रिफ्रेश करा मेरे तीन प्रोडक्ट्स और ऑटोमेटिकली ऐड हो गए। अब यहाँ से पेज को नीचे करेंगे, नीचे का सेक्शन आपको बिल्कुल ब्लैंक दिख रहा है, इसको कैसे चेंज करना है मैं आपको वो बता देता हूँ। न्यू पोस्ट में आपने क्लिक करना है, यहाँ से आपने कोई भी टाइटल देना है। फॉर एग्जांपल मैं दे देता हूँ अमेजिंग डील्स, और इसी को मैं अपना लेबल भी Create करूंगा। यहाँ पे मैं लिख दूंगा अमेजिंग डील्स।
और जो कोड आपको यहाँ से मिला था फ्रेंड्स उसी को आपने कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद वापस आपने इस पोस्ट के अंदर HTML को सिलेक्ट करके इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है और जो ऑलरेडी कोड है उसको हम डिलीट करके यहाँ पे इसको हम पेस्ट करेंगे और पब्लिश के ऊपर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आप इसे कंफर्म करेंगे। आपकी ये पोस्ट पब्लिश हो चुकी है। ठीक ऐसे ही हमें दूसरी पोस्ट लिखनी है। अब इसका भी टाइटल मैं दे देता हूँ ऑफर्स, और उसके बाद फ्रेंड्स जो कोड आपने कॉपी करा था उसे आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे और लेबल में भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑफर्स। इसको मैंने यहाँ से पब्लिश करके कंफर्म कर दिया। ये दोनों मैंने आपको पब्लिश तो करा दिया, पर इसके अंदर मैं एक चीज बताना आपको भूल गया, इसके अंदर आपको एक इमेज ऐड करनी पड़ेगी। मतलब अमेजिंग ऑफर के अंदर आपको एक अलग इमेज ऐड करनी पड़ेगी और ऑफर्स के अंदर आप अलग इमेज ऐड करेंगे। एग्जाम्पल के लिए मैं अभी एक ही इमेज ऐड करूंगा जिससे टाइम थोड़ा सेव हो जाए। यहाँ से आपने कंपोज व्यू पे क्लिक करना है और ठीक ऐसे ही यहाँ पे भी इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको इमेज की ऑप्शन मिल रही है, अपलोड फ्रॉम योर कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपने इमेज को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप सिलेक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे और आपकी इमेज देखेंगे यहाँ पे ऐड हो चुकी है। ठीक ऐसे ही आपको दूसरी वाली पोस्ट में भी करना है। दोनों इमेजेस ऐड होने के बाद आपने इसे अपडेट जरूर करना है और इसके जो लेबल्स है फ्रेंड्स उसको आप कॉपी जरूर करें और आपको यहाँ से लेआउट के ऊपर क्लिक करना है। लेआउट पे मैंने क्लिक करा और आप देखेंगे सबसे पहले गूगल एड्स और सेकंड टाइम में भी गूगल एड्स लिखा है। यहाँ पर हम अपने लेबल्स को ऐड करेंगे। एडिट में गया और गूगल एड्स की जगह मैं अपने लेबल का नाम लिखूंगा। इसको मैंने कैपिटल में कर दिया और लेबल सेम वैसे ही कॉपी कर दिया। ठीक ऐसे ही सेकंड टाइम में जो गूगल एड्स लिखा है उसको भी हम यहाँ पे ठीक से करेंगे। यहाँ पे मैं लिख दूंगा ऑफर्स और उसके बाद जो हमारा लेबल था वो मैंने नीचे टाइप करके सेव के ऊपर क्लिक कर दिया। अब यहाँ से पेज को रिफ्रेश करके चेक करते हैं कि किस तरह का चेंज हमारी Website में आया। आप देखेंगे नीचे मेरा लेबल शो करने लग गया, पर अमेजिंग डील्स में शायद मैंने कुछ मिस्टेक कर दिया, उसको मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने एडिट के ऊपर क्लिक करा, यहाँ पे मेरा ए स्मॉल लिखा है, इसे कैपिटल करूंगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो मेरा लेबल का ए है वो कैपिटल है और ऑफर का ओ स्मॉल है। अब रिफ्रेश करके चेक करते हैं क्या हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई या फिर नहीं। यहाँ से मैं पेज को नीचे करूंगा और आप देखेंगे यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। लेटेस्ट डील्स मेरी यहाँ पे शो करती रहेंगी। अब मैं इसके अंदर अपने प्रोडक्ट्स जितने ऐड करना चाहूँ कर सकता हूँ। अब जैसे ही कोई इसके ऊपर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट आप देखेंगे पेज नीचे करने के बाद अमेजिंग डील्स की यहाँ पे ऑप्शन आ गई। स्पेलिंग थोड़े मिस्टेक हो गया फ्रेंड्स, इसको थोड़ा इग्नोर करना, आप अपना स्पेलिंग राइट जरूर करना। फिर से यहाँ से होम पे जाएंगे और सेकंड वाले लेवल पे क्लिक करके चेक करते हैं। मैंने ऑफर्स पे क्लिक करा तो डायरेक्ट आप देखेंगे ऑफर्स का सेक्शन आ गया। अब इस लिंक के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे सेम डील्स मेरी नीचे यहाँ पे शो करने लग जाएंगी। इस तरह से आप blogger के अंदर ऑटो ब्लॉगिंग कर सकते हैं और अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। इसका ये फायदा हो सकता है कि आप अपने व्हाट्सएप, फेसबुक और टेलीग्राम ग्रुप के अंदर इसे ज़्यादा से ज़्यादा Share करें और जब वहां पे जाके कोई भी आपकी Website ओपन करेगा, उसे परचेज करेगा तो डेफिनेटली आपको इनकम होगी। आई होप आपको वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा। इसे Like और Share जरूर करें।
ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं आपको फिर से और बहुत जल्दी मिलने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।